बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. इस साल का पहला चंद्र ग्रहण कल लगने जा रहा है और अगर हम मैदनी ज्योतिष की बात करें, अगर हम विश्व के ज्योतिष की बात करें तो ग्रहण बहुत महत्वपूर्ण होता है और इसका प्रभाव बहुत व्यापक होता है इंसान के ऊपर, देश दुनिया के ऊपर और मौसम के ऊपर। क्या है ये ग्रहण का पूरा मामला, आज इस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि इस बार चंद्र ग्रहण का मामला क्या है। देखिए, ये वर्ष 2021 का पहला ग्रहण है और मोटे तौर पे इस ग्रहण को आप कहेंगे खग्रास चंद्र ग्रहण। इसकी शुरुआत 26 मई को दोपहर के दो बजकर सत्रह मिनट पर होगी और इसका समापन 26 मई को शाम को सात बजकर उन्नीस मिनट पर होगा। इसका मध्यकाल शाम को चार बजकर अड़तालीस मिनट पर दिखाई देगा। भारत में ये ग्रहण सामान्यतः नहीं दिखेगा। ये ग्रहण समाप्ति के समय यानी शाम को सात बज के उन्नीस मिनट के आसपास भारत के पूर्वी भागों में उपछाया के रूप में दर्शनीय होगा। यानी भारत के लिए ये ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण होगा। हालांकि पूरी तौर से अगर हम देखें, देश दुनिया के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो ये खग्रास चंद्र ग्रहण है। ज्योतिष के हिसाब से ये ग्रहण लगेगा वृश्चिक राशि में और अनुराधा नक्षत्र में। अब जब ग्रहण लगता है सामान्यतः तो जैसा हम सब जानते हैं कि खाना पीना मना हो जाता है, मंदिरों के पट बंद हो जाते हैं, सूतक के नियम लागू हो जाते हैं। ऐसे तमाम नियम ग्रहण के साथ हमारे धर्मशास्त्रों में बताए गए हैं। तो इस बार के सूतक के नियम क्या होंगे? देखिए, वैसे तो ये खग्रास चंद्र ग्रहण है, लेकिन भारत में इसकी उपछाया के ही दर्शन हो सकेंगे, वो भी अंत समय में। अब उपछाया ग्रहण में किसी भी प्रकार के सूतक के नियम लागू नहीं होते। अगर ये खग्रास चंद्र ग्रहण पूरी तौर से भारत में दिखाई दे रहा होता तो सूतक के नियम जरूर लागू होते, लेकिन उपछाया ग्रहण में किसी भी प्रकार के सूतक के नियम लागू नहीं होंगे।
इसमें मंदिरों के पट बंद नहीं होंगे। मंदिरों की जो पूजा है और घर की जो सामान्य पूजा है, आपको जो भोजन करना है, आपको जो विश्राम करना है, वो सारे कार्य यथावत पहले की तरीके से आराम से चलते रहेंगे। तो इस खग्रास चंद्र ग्रहण को पूरे दुनिया में तो देख सकेंगे, लेकिन भारत में चूंकि इसकी उपछाया के दर्शन होंगे, इसलिए भारत में किसी तरह के सूतक के नियम लागू नहीं होंगे, ये बात याद रखिएगा। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ सकता है कि चूंकि भारत में उपछाया ही दिखेगी या भारत में पूरे तौर से दिखेगा नहीं, तो भारत में इसका असर क्यों पड़ेगा? देखिए, चंद्रमा पूरी दुनिया में एक ही है। ऐसा नहीं है कि पृथ्वी पर चंद्रमा अलग है और अमेरिका में अलग है और भारत में अलग है। चंद्रमा पूरी दुनिया में एक है और चूंकि चंद्रमा प्रभावित होगा और हम सबके जीवन को प्रभावित करेगा, इसलिए इसका असर पड़ेगा। हमारे शरीर में भी चंद्रमा के तत्व हैं और आकाश में भी चंद्रमा पूरी दुनिया में एक रहता है, इसलिए चंद्रमा चूंकि प्रभावित होगा, इसलिए इसका असर हम सबके ऊपर जरूर पड़ेगा। अब इस ग्रहण का देश पर और जनता पर क्या असर पड़ेगा? वृश्चिक राशि विष की राशि मानी जाती है और वृश्चिक राशि जो है उसमें भी अनुराधा नक्षत्र है, शनि का नक्षत्र है ना। तो ये जो वृश्चिक राशि में ग्रहण है ये लोगों में विद्वेष बढ़ाएगा, लोगों के बीच में आपसी झगड़े, आपसी कलह कलेश वाला जो पार्ट है वो बढ़ेगा। पड़ोसी देशों के साथ तनाव होने की संभावना होगी। जल की राशि का ग्रहण है, इसलिए पड़ोसी देशों के साथ तनाव होगा, महंगाई की समस्या बढ़ेगी और भ्रष्टाचार की समस्या भी दिखाई देगी। आपको दिखाई देगा कि देश में जो तमाम कल्याणकारी कार्यक्रम या योजनाएं चल रही हैं उसमें भ्रष्टाचार आ गया है। अब चूंकि ये जल की राशि है और जब भी जल की राशि प्रभावित होती है, हमेशा याद रखिए कि जल से आपदा आने के संकेत बन जाते हैं। तो समुद्र तटीय इलाकों में आपदा के संकेत आ सकते हैं, जैसे महाराष्ट्र में, गुजरात में, केरला में, जहां-जहां पर समुद्र तटीय इलाके हैं वहां पर आपदाओं की संभावना बनेगी या बहुत सारी बारिश होगी, जल से भारी समस्या हो सकती है। इसके अलावा जैसा कि आचार्य वाराह मिहिर ने कहा है कि वाहन दुर्घटनाओं के, वायुयान दुर्घटनाओं के संकेत भी दिखेंगे और देश में शासकों को पद में समस्या आ सकती है।
चंद्रमा जो है वो राजा है, सेकंड नंबर का राजा चंद्रमा है। चंद्रमा प्रभावित होगा तो देश के जो शासक हैं उनके ऊपर अंगुलियां उठेंगी। जो सत्तारूढ़ दल है, चाहे वो केंद्र में हो चाहे वो राज्य में हो, उनके लिए प्रश्न चिन्ह पैदा होंगे और उनके पद प्रतिष्ठा में समस्या की संभावनाएं काफी प्रबल रूप से बन सकती हैं, काफी प्रबल रूप से बढ़ सकती हैं।